नोटबंदी पर केंद्र सरकार से सुप्रीम सवाल। नोटबंदी के फैसले के तरीके पर हो सकती है जांच। SC ने केंद्र से पूछे फैसले को लेकर कई सवाल। शीर्ष अदालत में 9 अहम सवालों पर सुनवाई जारी। आपको साल 2016 के 8 नवंबर का दिन याद ही होगा, जब पीएम narendra modi ने टीवी पर आकर अचानक नोटबंदी का ऐलान कर दिया था। मोदी सरकार की तरफ से साल 2016 में किए गए नोटबंदी के संवैधानिक वैधता को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को कहा कि उसके पास नोटबंदी के फैसले के तरीके की समीक्षा करने का अधिकार है और न्यायपालिका सिर्फ इसलिए हाथ पर हाथ धरकर बैठ नहीं सकती कि ये एक आर्थिक नीति का मामला है। सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी ये तब हुई है जब RBI की वकील ने केंद्र सरकार की तरह ही कहा है कि न्यायिक समीक्षा आर्थिक नीति के निर्णयों पर लागू नहीं हो सकती है। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और भारतीय रिजर्व बैंक से विस्तृत हलफनामा दाखिल करने को कहा था, जिस पर केंद्र ने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दाखिल करते हुए नोटबंदी को सही बताया था, साथ ही कानून सम्मत फैसला बताते हुए इसे सही ठहराते हुए इसकी पैरवी की थी। सुप्रीम कोर्ट में justice Abdul Nazeer, BR Gavai, AS Bopanna, V Ramasubramanian और BV Nagarathna की 5 न्यायाधीशों की पीठ साल 2016 में 500 और 1000 की करेंसी नोटों को Demonetisation यानी नोटबंदी के केंद्र सरकार के फैसले को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई कर रही है। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने 5 जजों की एक शीर्ष बेंच बनाई हुई है। सुनवाई के दौरान RBI की ओर से पेश वरिष्ठ वकील जयदीप गुप्ता ने अदालत को कालेधन और नोटबंदी मुद्राओं पर अंकुश लगाने के लिए नोटबंदी की नीति की मकसद से वाकिफ कराया था। दरअसल सुप्रीम कोर्ट में नोटबंदी को चुनौती देने वाली 58 याचिकाओं पर सुनवाई जारी है। इस दौरान कोर्ट ने RBI और केंद्र सरकार को कई बार फटकार भी लगाई है। अदालत की बेंच ने RBI board के उन सदस्यों का ब्यौरा जानने के लिए भी कहा है कि जिन्होंने नोटबंदी की सिफारिश की थी। दरअसल RBI की तरफ से पेश वरिष्ठ अधिवक्ता जयदीप गुप्ता ने काफी देर तक बहस की और उन्होंने याचिकाओं का विरोध किया और कहा कि याचिकाकर्ताओं ने कोई कानूनी आधार स्थापित नहीं किया है और प्रासंगिक फैक्टर्स पर विचार किया नहीं जा सकता और अप्रासंगिक फैक्टर्स को ध्यान में रखा गया है। वहीं अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमणि ने भी कहा कि नोटबंदी की आर्थिक नीति सामाजिक नीति से जुड़ी है, जहां 3 बुराइयों को दूर करने का प्रयास किया जाता है। RBI ने अपने हलफनामे में कहा, प्रस्ताव पारित होने के बाद 8 नवंबर 2016 को केंद्र सरकार को सूचित कर दिया गया था। दरअसल याचिकाकर्ताओं की ओर से पेश वरिष्ठ वकील पी चिदंबरम ने इस बात को उठाया था कि सांसद नीति को रोक सकते थे, लेकिन उन्हें विधायी मार्ग का पालन नहीं किया गया। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।